What is a contract? Contract का मतलब क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट को डिफाइन कर रखा है Indian Contract Act के सेक्शन 2 क्लॉज एच में। उसमें कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन दे रखी है। क्या लिखा हुआ है? An agreement enforceable by law is a contract. कुछ समझ में आया? कुछ समझ में नहीं आया। एक एग्जाम्पल देखते हैं, उसके बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि ये कहना क्या चाहता है। हर चीज़ अगर एग्जाम्पल से समझी जाए तो सब कुछ आसान हो जाता है। है बहुत ईजी, लेकिन सही टाइम पे सही एग्जाम्पल को देख लेना चाहिए। अगर हम बात करें एक इस एग्जाम्पल की, एक्स सेज टू वाई, एक पर्सन है एक्स, उसने वाई को कहा will you buy my car for rupees two lakh, क्या तुम मेरी कार बाय करोगे 2 लाख रुपए में? तो एक्स ने वाई को एक ऑफ़र दिया, क्या तुम मेरी कार बाय करना चाहते हो, परचेज करना चाहते हो रुपीज़ 2 लाख में? Y accept the offer, Y ने उस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया। तो एक्स ने ऑफ़र दिया, वाई ने उस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया। आप ध्यान से सुनेंगे इस एग्जाम्पल को, आप मेरे एग्जाम्पल ध्यान से सुनते चलो। मैं आपको गारंटी के साथ ये बोलना चाहता हूँ कि आपको लॉ के अंदर कुछ भी मुश्किल नहीं लगेगा। लॉ पूरा इजी है। लॉ क्या मैं कहता हूँ आपको सारे सब्जेक्ट इजी है, बस पढ़ाने वाले को हर सब्जेक्ट्स को सिंप्लीफाइड करना आना चाहिए। और मैं आपको कोई भी सब्जेक्ट हो आपको इतना सिंप्लीफाई करके दूंगा कि आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि आप कोई टेक्निकल सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, आपको लगेगा आप ये क्या पढ़ रहे हो, ये तो बिल्कुल ईजी है। तो आप ध्यान से बस सुनते चलो। It is an agreement. तो ये एक एग्रीमेंट बन गया। एग्रीमेंट आपने टर्म सुना होगा। एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है? दो लोग आपस में किसी चीज़ पे एक सहमति बना लेते हैं, तो एक प्लेन पेपर में साइन कर लेते हैं टर्म एंड कंडीशंस को लिख के, तो हम उसको एग्रीमेंट बोल देते हैं। तो उसी तरीके से एक्स ने ऑफ़र करा कि तुम वाई, क्या तुम मेरी कार परचेज़ करोगे? वाई ने बोला बिल्कुल करूँगा। तो एक्स ने ऑफ़र दिया, वाई ने उसको एक्सेप्ट कर लिया, दोनों के बीच एक एग्रीमेंट बन गया। अब ये एग्रीमेंट अगर मान लो एक्स जो है इस एग्रीमेंट को तोड़ता है, यानी एक्स कल को अपनी कार बेचने को मना करता है, तो, तो वाई जो है सीधी बात है इसके खिलाफ कोर्ट में जाएगा या इसके खिलाफ पुलिस में केस दर्ज करवाएगा और कहेगा कि ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि हमारे बीच एग्रीमेंट हुआ था। और यही सेम केस अगर वाई जो है कल को कार खरीदने को मना कर देता है, बोलता है मैं 2 लाख रुपए नहीं दे सकता या कुछ और रीज़न दे देता है, तो एक्स कहेगा तेरे भरोसे पे मैंने विश्वास करके जो है किसी और को कार नहीं बेची, क्योंकि दूसरा पर्सन जो है मेरे से कार 2.5 लाख रुपए में ख़रीदने को तैयार था, लेकिन मैंने तेरे को कह रखा था तो तेरे पे विश्वास था और हमारे बीच एग्रीमेंट है, सीधी बात है हमारे बीच एग्रीमेंट है। तो वाई जो है, एक्स जो है वाई के खिलाफ कोर्ट में जाएगा या फिर जो है पुलिस केस करेगा, जो भी है, लेकिन लीगल एक्शन तो ज़रूर लेगा। तो इसके भी साथ साथ दिखाई दे रहा है ये दोनों के बीच एक बिजनेस ट्रांजैक्शन हुई है, एक कमर्शियल ट्रांजैक्शन हुई है, जिसमें एक्स जो है ने एक ऑफर दिया था, वाई ने उसको एक्सेप्ट किया था।
और एक एग्रीमेंट तैयार हुआ था जो कि एक कमर्शियल ट्रांजैक्शन पे बेस्ड था। तो ये एक एग्रीमेंट है विच इज़ लीगली एनफोर्सेबल। अब ये लीगली एनफोर्सेबल शब्द का मतलब क्या है? लीगली होता है आपको, लीगली मतलब होता है लीगल, एनफोर्सेबल मतलब होता है कि हम लागू करवा सकते हैं, उसको लीगली लागू करवा सकते हैं। हर कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट लीगली एनफोर्सेबल हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि ये एक एग्रीमेंट था जो लीगली एनफोर्सेबल था, मतलब हम लीगली लागू करवा सकते थे। अगर जो है कोई भी पार्टी इसको डिफ़ॉल्ट करती है अपने प्रॉमिस को फुलफिल करने में, तो हम उसके खिलाफ जो है अदर पार्टी कोर्ट में जाएगी, तो हम उसका मतलब होता है legally enforceable. And in case of any breach of promise, अगर कोई भी पार्टी जो है ब्रीच करती है यानी तोड़ती है अपने प्रॉमिस को, the other party will be at the liberty to file a suit to recover the damages. तो अदर पार्टी के पास ये लिबर्टी होती है कि वो फाइल कर सकती है सूट और रिकवर कर सकती है डैमेजेस। सूट का मतलब क्या होता है? केस, केस फाइल कर सकती है और डैमेजेस रिकवर कर सकती है, जो भी अदर पार्टी को नुकसान होगा सामने वाले पार्टी के ब्रीच ऑफ प्रॉमिस करने से। ठीक है, ये एग्जाम्पल आपको क्लियर हुआ। इस एग्जाम्पल को हम थोड़ा सा और एनालिसिस करके देखते हैं। एक्स ऑफर, ऑफर को हम एक और नाम से जानते हैं प्रपोजल। कहीं पर ऑफर लिखा हो या प्रपोजल लिखा हो, आप उसका मतलब समझेंगे ऑफर। ठीक है, X offer car to Y, X ने ऑफर दी की कार वाई को, वाई ने एक्सेप्ट कर लिया, दोनों के बीच एक प्रॉमिस बन गया। तो प्रॉमिस कैसे बनता है? एक पर्सन ऑफर करता है, दूसरा पर्सन उसको एक्सेप्ट करता है और दोनों के बीच प्रॉमिस बन जाता है। तो प्रॉमिस इसी तरह बनता है। एक्स कौन हो गया? एक्स जो पर्सन ऑफर देता है उसको कहते हैं ऑफर या फिर प्रॉमिसर। जिसको ऑफर दिया जाता है उसको क्या कहते हैं? यानी वाई। वाई क्यों है? वाई जो है हमारा ऑफरी है या फिर जो हम उसको कहेंगे प्रॉमिसी। ठीक है, अब एक बात बताओ, एक्स ने अपनी कार दी वाई को, तो एक्स को कार के बदले में कुछ मिला? बिल्कुल मिला, दो लाख रुपए मिले। और वाई ने दो लाख रुपए दिए, उसको दो लाख रुपए के बदले कुछ मिला? बिल्कुल मिला। क्या मिला? एक्स की कार मिली। तो बिजनेस डील के अंदर ऐसा नहीं होता कि एक पर्सन, एक पार्टी कुछ कर रही है और उसको उसके बदले में कुछ नहीं मिल रहा। हर पार्टी को बदले में कुछ ना कुछ ज़रूर मिलता है। तो उसी बदले में कुछ ना कुछ मिलने को हम कहते हैं कंसिडरेशन। अगर इंग्लिश में बोले तो समथिंग इन रिटर्न। कंसिडरेशन का मतलब क्या हुआ? समथिंग इन रिटर्न, आपको कुछ करने के बदले कुछ ज़रूर मिल रहा है। एक्स को अपनी कार देने के बदले क्या मिल रहा था? दो लाख रुपए। और वाई को दो लाख रुपए के बदले क्या मिल रहा था? कार। तो एक्स के लिए समथिंग इन रिटर्न क्या है, या मैं कहूँ एक्स के लिए कंसिडरेशन क्या है? दो लाख रुपए। और वाई के लिए समथिंग इन रिटर्न क्या है, या मैं कहूँ वाई के लिए कंसिडरेशन क्या है? कार। तो आपको क्लियर हो गया कि एक्स को हम ऑफर कहेंगे, वाई को हम ऑफर ही कहेंगे। एक्स के लिए कंसिडरेशन क्या है और वाई के लिए कंसिडरेशन क्या है। अगर आपको एग्जाम्पल क्लियर हो गया तो मैं कहूँ आपको जो है Indian Contract Act का बेसिक पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है। अब आपको कोई सोचने की ज़रूरत नहीं, आप बस मेरी बात को ध्यान से सुनते चलो और आगे के एग्जाम्पल देखते चलो। आप रिलैक्स होकर आराम से बस सुनते चलो, आपको सब कुछ क्लियर होगा। लॉ कोई बड़ी चीज़ नहीं होती, लॉ एकदम सिंपल।
सब्जेक्ट है, बस समझने का और समझाने का तरीका सही होना चाहिए। अब अब देखते हैं हम अपनी definition contract. Contract section two clause H में दे रखा था। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब था एन एग्रीमेंट। अब आपको एग्रीमेंट का मतलब समझ में आता है, थोड़ा बहुत तो समझ में आता है। एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है? Offer plus acceptance, enforceable by law. Enforceable का मतलब हमने देखा था, एनफोर्सेबल का मतलब कि कोर्ट में जा सकते हैं अगर सामने वाला पर्सन जो है अपने प्रॉमिस को फुलफिल ना करे तो। तो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो वर्ड से दे रखे हैं, एक का एक है एग्रीमेंट, दूसरा है एनफोर्सेबल बाय लॉ, या हम उसको कह सकते हैं एनफोर्सेबिलिटी। एनफोर्सेबिलिटी का मतलब क्या दे रखा है यहाँ पर? इंटेंशन टू फाइल सूट, मतलब आपकी इंटेंशन है कि अगर सामने वाले पर्सन ने अपना प्रॉमिस फुलफिल ना किया तो आप उसके खिलाफ सूट फाइल करोगे, कोर्ट में केस फाइल करोगे। तो intention to file suit. Contract का मतलब हो गया एग्रीमेंट प्लस एनफोर्सेबिलिटी। एनफोर्सेबिलिटी हमें क्लियर हो चुका है। अब हमें देखना है एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है। अगर हम एग्रीमेंट की बात करें, एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है? एग्रीमेंट को लेकर हमारा एक चार्ट दे रखा है, आप देखोगे ध्यान से। एग्रीमेंट का मतलब होता है हमारा promise plus consideration, promise plus consideration. Consideration क्या होता है आपको मालूम है? समथिंग इन रिटर्न। अगर किसी को, हर किसी को कुछ ना कुछ करने के बदले कुछ ना कुछ जरूर रिटर्न में मिलता ही मिलता है, तो कंसिडरेशन का मतलब आपको पता है। प्रॉमिस का मतलब क्या होता है? प्रॉमिस का मतलब होता है ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस। अगर ऑफर के साथ एक्सेप्टेंस जुड़ जाए तो वो प्रॉमिस बन जाता है। तो एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है? प्रॉमिस प्लस कंसिडरेशन, या मैं कह सकता हूँ offer plus acceptance plus consideration, दोनों का मतलब तो एक ही है। ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस से मिलकर प्रॉमिस बनता है और प्रॉमिस प्लस कंसिडरेशन मिलकर एग्रीमेंट बनता है। अब प्रॉमिस का मतलब क्या होता है? ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस, लेकिन यहाँ पे तो एक्सेप्टेड प्रपोजल ऐसा कुछ दिया हुआ है। तो मैंने आपको कहा था ऑफर का मतलब, ऑफर का एक और नाम होता है प्रपोजल। जब प्रपोजल दिया जाता है और उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है, यानी ऑफर दिया गया और उसको एक्सेप्ट कर लिया गया, या मैं कहूँ प्रपोजल दिया गया उसको एक्सेप्ट कर लिया गया, तो हम उसको कह सकते हैं एक्सेप्टेड ऑफर या एक्सेप्टेड प्रपोजल। तो प्रॉमिस का मतलब वो एक्सेप्टेड प्रपोजल, और एक्सेप्टेड प्रपोजल में जब कंसिडरेशन जुड़ जाता है तो वो बन जाता है हमारा एग्रीमेंट। एग्रीमेंट में जब एनफोर्सेबिलिटी जुड़ जाती है तो वो बन बन जाता है हमारा कॉन्ट्रैक्ट। तो आपको ये सीक्वेंस समझ में आ गया किस तरीके से बना हुआ है? ये बहुत सिंपल है, बस आपको ध्यान से एग्जाम्पल्स को समझते जाना है। आपको मेरे एग्जाम्पल्स समझने, आपको लॉ पढ़ने में कोई दिक्कत आने वाली भी नहीं है। अभी आपने देखा, आपको जो बात इतनी मुश्किल लग रही थी वो बात कितनी ईजी है। अब आप कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन देखेंगे, an agreement enforceable by law is a contract. एक एग्रीमेंट जिसमें एनफोर्सेबिलिटी को ऐड कर दिया जाए तो वो कॉन्ट्रैक्ट कहलाती है। कितना आसानी से क्लियर हो गया। यही अगर हम एग्जाम्पल से ना करते तो हमें इतनी मुश्किल होती। अब लॉ जो है हर टर्म को डिफाइन करता है, इसीलिए उसने एग्रीमेंट टर्म को भी डिफाइन कर रखा है और प्रॉमिस टर्म को भी डिफाइन कर रखा है। तो एग्रीमेंट को डिफाइन कर रखा है उसने सेक्शन टू क्लॉज ई में, और प्रॉमिस को डिफाइन कर रखा है उसने सेक्शन टू क्लॉज बी में। तो अब हम इसको भी देख लेते हैं। अब उसकी लीगल डेफिनेशन क्या कहती है वो भी हम देख लेते हैं, लेकिन लीगल डेफिनेशन कुछ अलग नहीं कहती, वही कहेगी जो हमने समझ रखा है।
एक बार देख लेते हैं।